दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एड वन कार्ड के बारे में। एड वन कार्ड के बारे में आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन किए हुए थे, उन सभी क्वेश्चन के मैं आंसर करने वाला हूं, पूरी जानकारी आपको विस्तार में देने वाला हूं। क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं, मैं आपको क्वेश्चन पहले मैंने नोट कर रखा ताकि कोई क्वेश्चन ऐसा ना हो कि जो मिस हो पाए। और मुझे लगता है कि इनमें जो भी आपके माइंड में आता होगा वो क्वेश्चन लगभग इनमें मैंने ऐड कर लिया होगा। जैसे कि एड ऑन कार्ड क्या होता है, एड वन कार्ड किसे मिल सकता है, एड वन कार्ड कौन कौन सी बैंक का मिल सकता है, एड वन कार्ड से क्या सिबिल स्कोर इंप्रूव होता है, एड वन कार्ड सिबिल में शो होता है, इसके बाद एड वन कार्ड जिसके लिए लेते हैं क्या उसका भी सिबिल स्कोर इंप्रूव होता है। इसके साथ साथ एक सबसे important add on credit card से क्या फायदा और क्या नुकसान होता है। लगभग ये वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनको अगर मैं आंसर करता हूं, जिनके बारे में आपको जानकारी होती है, तो मुझे लगता है कि इसके अलावा आपको कोई और वीडियो कभी भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और एड ऑन कार्ड के बारे में आपको पूरी जानकारी एक ही वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों, जैसा आप लोग पता होगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड कैसे ले सकते हैं। उसमें मैंने आपको एक बेस्ट ऑप्शन दिया था कि एड ऑन कार्ड से आप अपना एक स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, जहां पर उनको कोई भी इनकम प्रूफ, कोई भी सिबिल स्कोर और कोई भी यहाँ पर आईटीआर वगैरह कुछ भी शो करने की जरूरत नहीं पड़ती है। अब मैं बात करता हूं कि सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं जो कि हमारा है कि एड वन कार्ड किसे कहते हैं। तो एड वन कार्ड के बारे में आप बहुत ही सिंपल तरीके से समझिएगा। मैं एक एलिजिबल बंदा हूं, यानी कि मैं सैलरी पर्सन या सेल्फ एम्प्लॉयर हूं, जो भी हूं, रेगुलर बेसिस पे मुझे एक प्राइमरी क्रेडिट कार्ड दिया गया, ठीक है। अब मान लेते हैं कि जो मेरे पास क्रेडिट कार्ड वो Bank Of Baroda का होगा, उसकी लिमिट मान लेते हैं पचास हजार रुपए, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि मेरे मेरे फादर हैं और मेरे मदर हैं, ये लोग एलिजिबल नहीं है, चाहे किसी कारणवश एलिजिबल नहीं है। अब मैं चाहता हूं कि इनके पास भी वो क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, मैं बैंक से बोलूंगा कि बैंक दो कार्ड और इशू करे जो कि सेम Bank Of Baroda का सेम वैसा ही कार्ड रहेगा, एक कार्ड मेरे मदर के लिए और एक कार्ड मेरे फादर के लिए। अब यहाँ पर होगा क्या कि पचास हजार रुपए की लिमिट थी मेरे कार्ड की, प्राइमरी कार्ड की, तो पचास हजार रुपए में लिमिट में यही होगा कि बीस हजार लिमिट मेरे पास रह जाएगी, बीस हजार की लिमिट मेरे फादर के पास चली जाएगी, दस हजार की लिमिट मेरे मदर के पास चली जाएगी। तो इस तरीके से देखेंगे कि वो लिमिट डिवाइड हो जाएगी, लिमिट वही रहेगी पचास हजार के पास, वो लिमिट डिवाइड हो जाएगी और कार्ड हमारे पास दो और भी बन जाएंगे जो कि मेरे मदर और मेरे फादर भी यूज कर पाएंगे। और इसके साथ साथ इसमें और भी कुछ पॉइंट वाली बातें होंगी जो कि हम इसको इंक्लूड करेंगे अगले वाले नेक्स्ट किसी एक पॉइंट में। चलिए दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एड वन कार्ड किस किस बैंक का मिल सकता है? दोस्तों, मैं यहाँ पे किसी एक बैंक का नाम लेने कोई फायदा नहीं निकलेगा, क्योंकि मेरे मैंने देखा कि लगभग जितनी बैंकें हैं आपकी, शायद किसी एक आध बैंक का मैं नहीं कह सकता, लेकिन सभी बैंकों में आपको एड वन कार्ड का benefits मिल जाता है। जो भी प्राइमरी कार्ड होल्डर होगा वो अपने फैमिली मेंबर को किसी के लिए भी एड ऑन कार्ड ले सकता है। यहां तक कि एक कार्ड नहीं बल्कि एक के अलावा भी वो दो कार्ड चाहे तीन कार्ड तक भी कई बैंकें इशू कर देती हैं, तो एक तो आराम से कर ही देती हैं। चलिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एड वन कार्ड जिसके लिए लिया गया है, क्या उसका सिबिल स्कोर इंप्रूव होगा या नहीं?
तो मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उस सामने वाले पर्सन का कोई भी सिविल स्कोर यहाँ पे इंप्रूव नहीं होगा, क्योंकि उनके लिए कोई अलग सा क्रेडिट कार्ड नहीं दिया गया है, बल्कि एक क्रेडिट कार्ड पे ही उसके पार्टीशन की गई है। यानी कि जो भी Add On Credit Card है वो मेरे ही सिविल स्कोर पे शो करेगा, मेरा ही सिविल स्कोर इंप्रूव भी होगा और यहाँ पे डाउन भी होगा अगर एड ऑन कार्ड की वजह से भी कोई प्रॉब्लम होती है या फिर प्राइमरी कार्ड की वजह से प्रॉब्लम होती है। तो इसमें आप बिल्कुल भी इस माइंड में बिल्कुल भी नहीं रहा कि Add On Credit Card ले लेते हैं और वहां से हमारा सिविल स्कोर इंप्रूव होना शुरू हो जाएगा, आगे चल के हम अपना खुद का क्रेडिट कार्ड ले पाएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसी क्वेश्चन में आपके सारे डाउट्स बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर एक क्वेश्चन निकल कर आता है कि Add On Credit Card के फायदे और नुकसान क्या क्या होते हैं, आप हमें डिटेल में एक बार बता दीजिए, इसमें हमारी पूरी पूरी क्वेरी हमारी क्लियर हो जाएगी। यहाँ पर हम सबसे पहले फायदों को इंक्लूड करते हैं। फायदा आपको सबसे बड़ा यही हो जाता है कि अगर आपके फैमिली मेंबर में, जैसे कि मान लीजिए आपके मम्मी है पापा है, आप लोग मतलब मैं जैसे शहर में रहता हूँ, मेरे मम्मी है पापा है, उनको मुझे लगता है यार क्रेडिट कार्ड मैं उनको देता हूँ ताकि ऐसा हो जाए कि कल को उनको कोई जरूरत पड़ जाए, मैं अगर यहाँ पर भी हूँ तो मैं अपने क्रेडिट कार्ड को यहाँ पर भी यूज कर पाऊँ और एक क्रेडिट कार्ड उसी में, एक क्रेडिट कार्ड मैं उनको भी देता हूँ Add On Credit Card, ताकि उसका यूज कर पाए। या ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए मैं हूँ, मेरा कोई छोटा भाई है या फैमिली में कोई भी ऐसा मेंबर है जो कि मतलब कहीं पढ़ाई कर रहा हो या अदर सिटी में रह रहा हो, कहीं अलग रह रहा हो, तो उसका फायदा ये हो जाता है भाई मैंने बार बार मुझे पैसे भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो मैं अपने एक क्रेडिट कार्ड उनको देता हूँ जो कि Add On Credit Card होगा और उस क्रेडिट कार्ड से वो आगे चल के एक्सपेंड कर पाएंगे। उनके लिए कोई जरूरी नहीं होगा कि उनके पास कोई सैलरी स्लिप हो, आईटीआर हो या फिर वो स्टूडेंट है क्या, उससे कोई मतलब ही नहीं बनता। सिर्फ एक कार्ड मेरे को इशू करवाना है और बेसिक डिटेल के साथ वो कार्ड इशू हो जाता है, उसमें कोई भी आपको डिटेल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं या इनकम प्रूफ लेकर आओ, आईटीआर लेकर आओ, सैलरी स्लिप लेकर आओ, और इजिली उनका कार्ड ही इशू हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा फायदा हो जाता है कि भाई एक बंदा दूसरे शहर में है तो भी आपका क्रेडिट कार्ड वो यूज कर पाता है। एक क्रेडिट कार्ड के कई सारे पार्टीशन आप बना सकते हो, एक या दो। और एक सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि यहाँ पे ना कोई इनकम प्रूफ, ना कोई वेरिफिकेशन, ना कोई सिविल की जरूरत, इनमें से कुछ भी जरूरत नहीं पड़ती Add On Credit Card को लेने के लिए। इसके साथ साथ यहाँ पर दोस्तों एक फायदा ये भी हो सकता है, आप कह सकते हैं जैसे कि मान लीजिए कि आपके क्रेडिट कार्ड पे कैशबैक मिलता होगा, रिवॉर्ड्स पॉइंट मिलता होगा और आप ज्यादा यूज नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आप चाहते हो कि आपकी वाइफ हो, गर्लफ्रेंड हो, हो, हो तो हो तो कोई बात नहीं, आप उनको भी क्रेडिट कार्ड दे दो, अगर वो यूज करेंगे तो भी आपको कैशबैक और रिवॉर्ड्स पॉइंट मिलता रहेगा, उसका बेनिफिट्स आप उठा सकते हो। और फाइनली एक सबसे बड़ा लास्ट यही फायदा होता है कि कई बार आपने देखा होगा कि अगर आपके जेब में पैसा होगा, अगर आप खर्च कर रहे हैं तो भी आपके जेब से जा रहा है, आपकी गर्लफ्रेंड है अगर वो खर्च कर रही है तो भी आपके जेब से जा रहा है। तो इससे अच्छा है कि आप उनको एक क्रेडिट कार्ड दे दो और मन चाहो वो खर्चा करें और फिर आप पैसा भरते रह जाओ, भरते भरते बर्बाद हो जाओगे। नुकसान में दोस्तों कहने के लिए तो ये क्रेडिट कार्ड होता है आपके पास, लेकिन वो एक्चुअली क्रेडिट कार्ड एक ही होता है, बस उसके एक दो तीन भाई बन जाते हैं। और उसके बाद होता यही है कि जब उस क्रेडिट कार्ड से अगर आपने टाइम से पेमेंट नहीं किया, जो Add On Credit Card है, टाइम से पेमेंट नहीं किया, कोई फ्रॉड किया है, उसमें अगर आपने जो भी ट्रांजेक्शन वगैरह करते हो, सारा सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी प्राइमरी कार्ड होल्डर की बनती है। वहां पर अगर आप चाहे पेमेंट करो, जैसे आपकी गर्लफ्रेंड हो या आप पेमेंट करे या ना करे, कितना भी खर्चा कर दे, उससे मतलब नहीं है, भरना आपको ही पड़ेगा। ये आपके लिए एक बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर आप चाहते हो यार ना यूज करे तो भी यूज कर रही है, आप मना कर रहे हो तो भी यूज कर रही है, पेमेंट भरे ना भरे आपको भरना है। तो आप समझ गए होंगे, एक सबसे बड़ी ये प्रॉब्लम ये हो जाती है। इसके साथ साथ एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि अगर ठीक है प्राइमरी कार्ड होल्डर की जिम्मेदारी मेरी तो है ही है, इसके साथ जो Add On Credit Card है उसकी पूरी जिम्मेदारी मेरी होती है। अगर उसके साथ कोई प्रॉब्लम होगा मेरा सिबिल भी खराब होगा, क्योंकि सारा कुछ मेरे ही सिबिल में शो होगा, उसके लिए कोई अलग से सिबिल जनरेट होता ही नहीं है। चलिए दोस्तों फाइनल ये बात करते हैं कि Add On Credit Card लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मैं आपको तो बिल्कुल क्लियर करता हूं। देखिए दोस्तों, मैं आपको साफ सुथरी बात एक ही बात कहना चाहूंगा, जैसे कि अब मेरा छोटा वाला भाई है, वो पढ़ता है इलाहाबाद में, अब वो मेरे से बार बार जब पैसों से जरूरत पड़ती है, कहीं कुछ जरूरत पड़ती है, तो मैं उसको Add On Credit Card दे रखा हूँ, तो टेंशन फ्री होकर अपने क्रेडिट कार्ड को यूज करता हूँ, मैं इधर बिल पे, बिल पे कर देता हूँ। लेकिन मुझे पता है कि यार वो भरोसे का बंदा मेरा फैमिली मेंबर है, वो जो भी पैसे यूज करेगा वो मतलब जेन्युइनली यूज करेगा, ऐसा नहीं होगा यार उसे मतलब बेफजूल खर्चा करेगा। तो अगर ऐसा कुछ करेगा तो मैं कार्ड दूंगा ही नहीं, सबसे बड़ी बात तो ये है। तो इस तरीके से आप उसका अगर सही से यूज करते हो, सही से यूज करते हो तो आप Add On Credit Card लेकर अपने फैमिली मेंबर को दे सकते हो, ठीक है। अगर आप उसका सही यूज नहीं करते, आपको पता है कि यार नहीं फालतू खर्चे हो रहे हैं ऐसा वैसा हो रहा है, तो आप एड ऑन कार्ड ना लें तो ही ठीक रहेगा, और इससे आपका सिबिल स्कोर कुछ भी इंप्रूव नहीं होगा। अब अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो अगर आपको ये वाली वीडियो देखनी है, जाके देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कौन कौन से और तरीके हैं जहां से आप क्रेडिट कार्ड ले सकते हो, जिसके लिए आपको कोई सिबिल स्कोर, कोई भी आपको इनकम प्रूफ, कोई भी आईटीआर देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जाके वीडियो को चेकआउट करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, कोई भी डाउट रह गया, कोई भी क्वेरी प्लीज कमेंट कर जरूर बताइएगा, और कोई पॉइंट अगर मिस हुआ तो उसके बारे में कमेंट कर जरूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।